नमस्कार, मैं हूं अश्विनी वानखेड़े और आप देख रहे हैं न्यूज डॉट कॉम। स्वागत है आपका खबर दिन भर में। तो चलिए आपको दिखाते हैं हरियाणा और पंजाब की बड़ी खबरें। रुक करते हैं पहले हेडलाइंस की ओर। प्रियंका गांधी को कांग्रेस अध्यक्ष बनाने का कैप्टन ने किया समर्थन। कारगिल का युद्धों योद्धा ने शेर खान समेत चार पाकिस्तानियों को मारकर दिलाई जीत। सुखपाल खैरा ने लगाए गंभीर आरोप। मां ने शहीद जवान की अर्थी को दिया कंधा। नए हुसैनीवाला रेलवे स्टेशन की हालत भी हुई खस्ता। अपने दम पर विधानसभा चुनाव की तैयारी में जुटेंगे हुड्डा। कमजोर नेतृत्व के कारण प्रदेश में कमजोर हुई कांग्रेस। bjp का मिशन हरियाणा में 75 प्लस सीटें जीतने का। कांग्रेस नेता कुलदीप बिश्नोई की विदेश में 200 करोड़ की संपत्ति का खुलासा। इंद्रजीत ने विधायक का भाषण रुकवाया। अब खबरें विस्तार से। प्रियंका गांधी को कांग्रेस अध्यक्ष बनाने का कैप्टन ने किया समर्थन। बोले वे हाँ करें तो हम साथ हैं। प्रियंका गांधी को कांग्रेस अध्यक्ष बनाने की मांग जोर पकड़ने लगी है। इस कड़ी में punjab cm Captain amrinder singh ने अपनी प्रतिक्रिया दी। मुख्यमंत्री ने जब ये मुख्यमंत्री से जब ये सवाल पूछा गया तो प्रियंका गांधी कांग्रेस अध्यक्ष के पद के लिए सही विकल्प है, तो जवाब में उन्होंने कहा कि पार्टी के अध्यक्ष चुके पार्टी के अध्यक्ष रह चुके राहुल गांधी को इस बार प्रियंका के लिए विचार करना होगा। अगर प्रियंका गांधी इसके लिए हाँ करती हैं और हम सभी की सहमति बनती है तो हम सभी का समर्थन करने उनके साथ हैं, हम उन्हें पूर्ण सहयोग करेंगे। बता दें कि कैप्टन पहले भी कह चुके हैं कि पार्टी को इस समय एक युवा नेतृत्व की जरूरत है जो नई पीढ़ी से जुड़कर नए तरीके से पार्टी को संगठित कर सकता है। कारगिल का योद्धा जिसने शेर खान समेत चार पाकिस्तान को मार गिराई दिलाई जीत, मिला डबल प्रमोशन। मिली कारगिल के उस योद्धा से जिसने शेर खान समेत चार पाकिस्तानियों को मौत के घाट उतारा और जीत का परचम लहराया। इन्हें अब डबल प्रमोशन देकर सम्मानित किया गया। पंजाब के मुख्यमंत्री Captain amrinder singh ने सतपाल सिंह को सोमवार को बेज पहनाकर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर बनाया। रुक करते हैं अगली खबर की ओर, जहां सुखपाल खैरा ने लगाए गंभीर आरोप। बोले राम रहीम के खिलाफ केस सुखबीर बादल ने खत्म करवाया। पंजाब एकता पार्टी के प्रधान सुखपाल खैरा ने आरोप लगाया है कि डेरा सच्चा सौदा प्रमुख के खिलाफ केस तो तहस नहस करने के पीछे सुखबीर बादल की अहम भूमिका थी। एसआईटी द्वारा पेश किए गए चालान से यह साबित हो सकता है कि खैरा ने कहा कि सुखबीर आज सीबीआई की क्लोजर रिपोर्ट पर मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं, लेकिन उन्होंने ही 2012 के विधानसभा चुनाव से पहले डेरा प्रमुख के खिलाफ बेअदबी केस को खत्म करवाने की अहम भूमिका निभाई थी। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, जहां मां ने शहीद जवान की अर्थी को कंधा दिया और सात महीने के बेटे ने मुखाग्नि देकर अंतिम विदाई दी। मां ने शहीद जवान की अर्थी को कंधा दिया और सात महीने के बेटे के साथ मुखाग्नि देकर पिता को अंतिम विदाई दी। तस्वीर देखकर आपका दिल देख आ, हैरान कर देने वाला है। जम्मू कश्मीर में श्रीनगर के पास मछुल सेक्टर में तैनात पंजाब के बटाला के गांव पबरा पब्बरा कला निवासी lance naik rajinder singh आतंकवादियों की घुसपैठ की कोशिश को नाकाम करते हुए शहीद हो गए। उनका पार्थिव शरीर रविवार को प्रत्येक गांव पहुंचा। जैसे ही शहीद rajinder singh के तिरंगे में लिपटे पार्थिव शव को साथी सैनिकों द्वारा गाड़ी से उतारा गया तो कोहराम मच गया। वहीं ग्रामीणों ने भारत माता के जयकारे भी लगाए। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, जहां नई हुसैनीवाला स्टेशन की हालत हुई खस्ता, बोर्ड गिर गया और धंसने लगी पटरी। भारत पाक अंतर्राष्ट्रीय हुसैनीवाला बॉर्डर के पास शहीदी दिवस तेईस मार्च को हुसैनीवाला रेलवे स्टेशन का निर्माण किया गया था, जिसकी हालत अब खस्ता होती जा रही है। रेलवे का बोर्ड गिर, गिरा हुआ है। स्टेशन पर घास फूस उग चुकी है। ट्रैक ट्रैक भी कई जगह से धंसा हुआ है नजर आ रहा है। दोनों ही देशों के बीच होने वाली रिट्रीट सेरेमनी के बाद पर्यटक स्टेशन देखने आते हैं, लेकिन गंदगी के कारण यहाँ बैठ नहीं पाते। रुक करते हैं हरियाणा की ओर, जहां अपने दम पर विधानसभा चुनाव की तैयारी में जुटेंगे हुड्डा। हरियाणा में विधानसभा चुनाव सिर पर देख पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने अपने दम पर विधानसभा चुनाव लड़ने का मन बनाया है। हरियाणा में नेतृत्व परिवर्तन की बाट जो रहा हुड्डा खेमा अब आला आला कमान के फैसले के बिना ही अपनी तैयारी करेगा, जिसके लिए हुड्डा समर्थक विधायकों ने दिल्ली आवास पर आयोजित बैठक में हुड्डा के साथ एक सुर में सुर मिलाया। रुक करते हैं अगली खबर की ओर, जहां कमजोर नेतृत्व के कारण प्रदेश में कमजोर हुई कांग्रेस और खड़ा नहीं कर पाई संगठन, पूर्व सीएम हुड्डा के बोल। दरअसल पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने पार्टी के प्रदेश नेतृत्व पर बड़ा प्रहार किया है। दस साल तक प्रदेश के सीएम रहे हुड्डा ने रविवार को कहा कि हरियाणा में कांग्रेस के कमजोर होने का मुख्य कारण पार्टी के पदाधिकारी हैं। प्रदेश के कमजोर नेतृत्व के कारण ही हरियाणा में कांग्रेस कमजोर पड़ी है। पार्टी के पदाधिकारी जनता के हितों की लड़ाई नहीं लड़ पाए। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, जहां bjp का मिशन हरियाणा में 75 प्लस सीटें जीतने का, देश में 20 करोड़ सदस्य बनाने का लक्ष्य। दरअसल bjp के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष Jp nadda ने शनिवार को पार्टी के शक्ति केंद्र और पालक मुखियों के प्रमुखों के प्रदेश स्तरीय सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि bjp का लक्ष्य अपनी सदस्यता अभियान के माध्यम से पार्टी के सदस्यों की संख्या को ग्यारह करोड़ से बढ़ाकर बीस करोड़, करोड़ करने का है। रुक करते हैं अगली खबर की ओर, जहां कांग्रेस नेता कुलदीप बिश्नोई की विदेश में 200 करोड़ की संपत्ति का खुलासा, आयकर टीम ने नवासी घंटे बाद छापेमारी की थी। हरियाणा के कांग्रेस नेता कुलदीप बिश्नोई के ठिकानों पर आयकर विभाग की उनासी घंटे चली छापेमारी में करीब 230 करोड़ रुपए की अघोषित संपत्ति और कर चोरी का खुलासा हुआ है। अधिकारियों ने रविवार को बताया कि बिश्नोई की 200 करोड़ की संपत्ति विदेशी संपत्ति में होने की जानकारी मिली है। इसकी जानकारियां जांच एजेंसियों के साथ साझा की जा रही है। आयकर टीम ने बिश्नोई के हरियाणा, दिल्ली और हिमाचल समेत तेरह ठिकान, ठिकानों पर तेरह जु, तेईस जुलाई को कार्रवाई शुरू की थी। रुक करते अगली खबर की ओर, जहां इंद्रजीत ने विधायक का भाषण रुकवाया, बोले यहां काम किसी की चापलूसी से नहीं, हमारे रुतबे से हुए हैं।
दरअसल रेवाड़ी के डेहनी में रविवार को केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह की सम्मान रैली के दौरान मंच पर सियासी ड्रामा हुआ। कोसली से bjp विधायक विक्रम यादव भाषण के दौरान सीएम मनोहर लाल की तारीफ करने लगे तो केंद्रीय मंत्री और राव इंद्रजीत के समर्थकों ने हूटिंग शुरू कर दी। इंद्रजीत ने मंच संभाल रहे समर्थक के जरिए विधायकों को भाषण बंद करने का संदेश भिजवाया, लेकिन विधायक ने बोलना जारी रखा। इस पर इंद्रजीत अपनी सीट से खड़े हुए और विधायक को भाषण भी रुकवा दिया, फिर इशारा कर उन्हें वापस मंच पर बैठा दिया। तो हरियाणा और पंजाब में आपने देखी अब तक की बड़ी खबरें। ऐसी बड़ी खबरें देखने के लिए देखते रहिए न्यूज़ डॉट कॉम और देश और दुनिया के तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। फिलहाल हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।